दिली के जहांगीर पूरी में हनुमान जियन्थी के मौके पर निकली शोभाई क्यात्रा ने सांपरदाइक दंगे का रूपने लिया था। देश में एक के बाद एक सांपरदाइक दंगों की घट्टाएं होती जा रही है। करोली फिर खरगोन के बाद अब जहांगीर पूरी हिंसा वे जंगे के बाद इलाके में अफ्रा तफ्री का महौल है। शांती बहाली को देखते हुए प्रशासन के द्वारा इलाके में पुलिस बल तैनात कर दिया गया था। कई सांपरदाइक दंगों के बाद अब जहांगीर पूरी हिंसा पार सियासी बवाल वे मचा है। दिल्ली के जहांगीर पूरी हिंसा के बाद ये मुद्दाच चर्चा में लगातार बना हुआ है कि कब चलने वाला है दिल्ली के जहांगीर पूरी में बुल्डोसर। इस मामले में लगातार जियासत जारी है आरोप प्रतियारोप का दौर शुरू हो चुका है अब तक इस हिंसा में पुलिस ने 25 लोगों को किरफतार किया है इसके बाद अब एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि दिल्ली के जांगीर पुरी इलाके में बुल्डोजर चलाने के तयारी की जा रही है आपको ये बता दें कि MCD ने 400 पुलिस जवान मांगे है MCD ये एक्षन अवैद निर्मान के खिलाफ करने चा रही है जिसके लिए MCD ने 400 पुलिस जवानों की मांग की है MCD ने लेटर में लिखा है कि कानून विवस्ता संभालने के लिए उन्हें 400 पुलिस जवानों की जरूरत है जिसको जल्द से जल्द भेजा जाए आपको बता दे कि जहांगीरपुरी वही लाखा है जहांपर हनुमान जियनती के तोरान हिंसा हुई थी और कई पुलिस गर्मी घायल हुए थे इस हिंसा के बाद पुलिस ने अब तक 25 लोगों को धर्द वोचा है हिरासत में लिये कि इन लोगों से पुलिस पूछताच कर रही है जागीरपुरी इंसा के बाद पुलिस एक्षन में आई और सबसे पहले 14 लोगों को धर्द आर कर लिया गया आपको बता दे कि इन 14 लोगों की धर्द आरी को लेकर भी सियासी भवाल मत चुका है कई लीडर्स ने सवाल कड़े किये हैं AI, MI, AIMIM के चीफ असुदुदिन ओवैसी ने एक ट्वीट करते हुए लिखा कि 14 लोगों को पुलिस ने गिर्द आर किया है सभी मुसल्मान है ये कैसी जाच की जा रही है सवाल उटने के बाद पुलिस ने फिर 11 लोगों को की रफ़तार किया अब तक अब पुरे मामले में 25 लोगों की रफ़तार हो चुके है अब पुलिस ने लोगों की रफ़तार हो चुके है